यहां का स्पेशल क्या है? यह होता है मेरा पहला सवाल बस से, प्लेन से, ट्रेन से, किसी भी नई जगह पर उतरते हुए. मुझे ट्रावल करना हो अब पसन में, पर कोई भी ट्रावल मेरा कम्प्लीट नहीं होता उस जगह का लोकल खाना खाये दिना. और सोचिए, अगर जगह अपने देश यारी इंडिया जैसी हो, तो किसी भी स्टेट, शहर, गाउं, गली, पूचे में चले जाएगे, कोई ने कोई स्पेशालिटी ज़रों में जाएगी. तो मैंने नहीं सोचा, क्यों ना इन सब जगहों को मैं लेके आओ, आपके घर में, उन जगहों की स्पेशल खानी के द्वारा. स्वाधत है आपका इस नहीं सिरीज में, जिसका नाम है यहां का स्पेशल और हम मिलके बनाएंगे इन जगहों का स्पेशल खानी. Hello guys, welcome to another episode of यहां का स्पेशल है, और आज हम जा रहे हैं महाराष्ट्रा, महाराष्ट्रा की स्पेशल देलिकेशी बहुत सारी है, पर मैंने आश्ट्रा है किया पूरन पोली. पूरन पोली मैंने खाई थी बहुत साल पहले अपनी कास्दिम के घर में, उनकी शादी हुए थी महराष्ट्रा में, और उनकी मादर इनलौ पूरन पोली बनाए थी, बहुत distinctively मुझे उस पूरन पोली का फ्लेवर याद है, मैं उसके बाद बहुत बहुत बार पूरन पोल का मैं देटा तरीके से बनाए जाती है, बहुत different दरीके से यह भूत इसे खाते हैं how पेश्वाओ के टाइम से चली आ रही है तो देखते हैं यह पूरन पोली कैसे बनाई जाती है पूरन पोली दो शचदों से बना हुए है पूरन है च्णी की डाल का मसाला जुसमें जागरी मिक्स करके उसको स्टाफिंग की तरह बनाया जाता है और फोली वहार रोटियों को बोलते है तो ऐसे हुआ यह पूरन फोली पूरन बनाते हैं सबसे पहले जुसके लिए हमें चा और जितनी दाल ली है उसकी 3-4 हमें जागरी यानि गुड लेना है आप लोग नॉर्मल जागरी गुड का यूज कर सकते हैं पर मेरे पांस जागरी पाउडर है इसलिए मैंने वो ले लिया है उसके साथ मैंने ली है चार लाइची ली है मैंने और मैंने ले लिया है जाइफल जिसे nutmeg भी कहते हैं, तो चलिए पूरन-पोली का पूरन बनाते हैं, तो ये चार एलाइची ले लिए मैंने, और इनको पीस लेते हैं, तो ये लाइची पीस के तयार है, अब चलिए जल्दी से बना लेते हैं, अपना पूरन, पूरन बनाने के लिए हम ले रहे हैं, सबसे पहले घी, दो चम्मज घी डाल रहे हूं, और हमारी जो दाल थी, वो में इसमें डाल दूँगी, तो थोड़ा सब भीन लेते हूं, उसके बाद में इसमें डालने वाली हूं गोर्ट, मेडियम फ्लेम पर रखना है मुझे इसको, और मैश करते जाना है बेसिकली, चलिए इसमें अब गोर्ट डाल देते हैं, और इसको और मिक्स कर लेते हैं, इसको अच्छे से मैश कर लेंगे, खुच्बू अल्री बहुत अच्छी आनी शुरू हो गई है, तो यह जितना भी मैश हो सता था, हमने मैश कर लिया है, बाकी इसमें मिक्सी में चला लेंगे, इसमें डाल देती हूं, इलाइची, एंड नटमैक जाइफल, इसमें पूरन का कलर इतना डाक इसलिया है, तो जैसा आपका गोड का कलर होगा, उस पर बहुत पेंड करेगा, कि इसा आपका पूरन का कलर आता है, अच्छे से सब मिक्स हो गया है, अब मैश को ठंडा होने दूंगे और उसके बाद एक बार मिक्सी में चला लेंगे, तो जब तक हमारा पूरन थंडा हो रहा है, तब तक हम आमरस बना लेते हैं, जिसे हम सर्फ करेंगे पूरन पोली के साथ, तो आमरस के लिए चाहिए एक मीडियम साइज आम, जिसे मैंने डाइस कर लिया है, एक टेबल स्पून जागरी या गोड, गोड पाउडर है मेरे पाउ पूरन डेडी है बनके और हमें इसे फाइन बनाने के लिए चलने ही ले लिए मैंने और इसमें मैं इसे चान लोगी जिसे एक तर्म परफेक्ली स्मूध पेस निकले, तो हाथ से करना पड़ेगा तो पूरन पूरी तरह तयार है और पोली के लिए जिसे रोटी कहते हैं हम नॉर्मल लांगविज में उसके लिए आटा मैंने पहले से मल के रखा हुआ था तो काफी सॉफ्ट आटा मला है मैंने इसके लिए तो चलिए अब बेलते हैं अपनी पूरन पोली एक लोई ले रियो मैं नॉर्मल से थोड़े से बड़े साइस की तो जिस तरह से हम स्टफ्ट पराठा बनाते हैं उसी तरह से हमें ये बनानी है और थोड़ी सी बड़ी मैंने लोई ले लिए और इसको बेल लेते हूँ हूँ अब हम लेते हैं पूरन और इसको भी मैंने थोड़ा बॉल शेप का बना लिया है और अब इसको स्टफ करते हैं ऐसे बिल्कुल जैसे स्टफ पराठा बनाते हैं उसी तरह से हम इसको स्टफ कर लेंगे तो ये हमारा स्टफ हो गया है और इसको हाथ से थोड़ा सब फ्लाटन कर लेते हूँ और जैसे रोटी को बेलते हैं पलेतन लगा के इसको बेल रहा है वाले है पूरन पूली थोड़ी सी बड़ी साइज की बनती है आज कंपेर टो नॉमल रोटी है नॉमल स्टफ सराचा पूरन पूली कर नाटका में भी खाई जाती है सिरस नाम का फरक है यहां पे इसको कहते हैं होडी के तो यह ने बेली है जैसा आप देख सकते हैं और चलिए अब इसे सेक लेते हैं रोटी की तरह जैसे रोटी को सेकते हैं उसी तरह सेक लेंगे इसको तो हमारी पूरन पू अब हम इसे तयार कर जते हैं तो जब तक घीन आपड़े बहुत सारा पूरन फोली में तो पूरन फोली का मज़ा नहीं आता अब हुई हमारी पूरन फोली रेडी आमरस पूरन फोली तो गाइस पूरन पॉली बनके रेडी है और देखते हैं यह कैसी बनी है तो मैं ट्राइग करते हूं इसे इस पर बहुत सारे घी की सर्विंग कर दी है मैंने और अब हम इसे खा के देखते हैं अपने आमरस के साथ तो अगर आपको यह एपिसोड अच्छा लगा पूरन पॉली की एजी सिंपल रेडी अच्छी लगी डोंट सब्सक्राइब तो अचैनल बहुत सारे कुकिंग विडियो यहां का स्पेशल सेरीज में लेके मैं आने वाली हूं और बहुत सारे फन विडियो बनाते हैं इस चैनल पे जो आते हैं तुमारे साथड़े को ट्यूस्दे को आता है वीकन व्लॉग तो यपोन वाट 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 उतलो बातो वीकने अचैनल फिज़िए लाट वाट रड़ प्रषय जाएब टो अचैनल और भी डिजयू है झिटे अज्ट वाट वाटे बाट लिए वाट वीका नेच्टी को एको ट्でाट एल्यू अटारानी हो वीडियों जीक वीडि